राजधानी दिल्ली शीत लहर की चपेट में है इसके बावजूद उसकी सीमाओं पर केंदर के क्रिशिक कानोनों का विरोध कर रहे किसान डटे हुए है रविवार को पारा 3.4 डिग्री सेलसियस दर्ज किया गया जो इस सीजन में अब तक का सबसे नियुनितमता अपमान है किसान आंदोलन शुरू हुए चार सप्ताह हो चुके है रविवार को किसान संगठनों ने प्रदर्शन के दौरान जिन किसानों की जान चली गई उन्हें शद्धांजली दी आज का दिन शहीद दिवस के रूप में मनाया जा रहा है दिल्ली के बॉर्डर्स पर डटे किसानों के लिए देश विदेश से समर्थन पहुच रहा है टिक्री बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे किसानों को अमेरिका से दो सिख एंजियों ने टौलेट, गीजर्स और टेंट दान किये हैं सिख पंचायत फ्रेमांट कैलिफूर्निया के होशियारपूर कॉडिनेटर स्पी सिंख खालसा ने कहा कि 200 पोर्टेबल टौलेट्स और गीजर्स दान किये गए हैं पंजाब के अलग-अस्पतालों का स्टाफ भी सिंगु बॉर्डर पर आया हुआ है